हम लोग। तो आज का मेरा क्वेश्चन क्या है? भारत की प्राचीन सभ्यता, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखिए। भारत की प्राचीन सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया और ग्रीस की सभ्यताओं से इस बात में भिन्न है कि भारतीय उपमहाद्वीप की परंपराएं आज तक भंग हुए बिना परिलक्षित की गई। बेसिकली ये नेहरू का कोट था, जब जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री ने जब डिस्कवरी ऑफ इंडिया, जब उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कोट लिया गया था, तो वहां से सीधे क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन कहने का मतलब, जैसे भारतीय संस्कृति को सनातन कहा जाता है, ठीक है, सनातन को लोग कहते थे कि हिंदू संस्कृति को सनातन कहा जा रहा है। सनातन का मतलब होता है जो कॉन्टिन्यूअस हो, जो बिना भंग हुए चली हो। तो कई बार लोग सनातन को बोलते हैं कि भगवा संस्कृति है, हिंदू संस्कृति, ऐसा नहीं है। जैसा कि हम लोगों ने कल की क्लास में कहा था कि भारत एक बगिया की तरह है और हम अपनी डाइवर्सिटी का सम्मान करते हैं, हम सभी रूपों का सम्मान करते हैं। सिर्फ ऐसा नहीं है कि इस्लाम में ही मूर्ति पूजा का विरोध होता है, भारत में हिंदू परंपराओं में भी बहुत से ऐसे सेक्ट्स हैं जो कोई भी मूर्ति पूजा नहीं करते हैं, वो निर्गुण की बात करते हैं, निर्गुण उपासक हैं। तो इसका सीधा सा मतलब है कि हम लोग ऐसे लोग थे जो मानव को उन्नति करने के विभिन्न मार्गों को एक्सेप्ट करते थे। हम ये नहीं मानते थे कि केवल यही एक ईश्वर है, यही एक पूजा पद्धति है। हम कहते थे कि अलग अलग लोगों का जब स्वरूप अलग होता है, एक गुस्सैल होता है, एक शांत होता है, एक हंसमुख होता है, एक उदास होता है, तो जब मानव का स्वरूप ही अलग है तो मानव की पूजा पद्धतियां, मानव की जो उन्नति का मार्ग है वो कैसे एक ही हो सकता है? यकीन करते हो ना? जैसे 10 अलग अलग लोग हैं, किसी को साउथ इंडियन खाना पसंद है, किसी को नॉर्थ इंडियन खाना पसंद है, किसी को जो है वो राजस्थानी खाना पसंद है। तो जब हमारे स्वाद, हमारी पसंद, हमारे रंग रूप, ये सब कुछ पृथक है, तो उन्नति का मार्ग भी हमारा क्या होना चाहिए? पृथक होना चाहिए। हाँ या ना? मुझे सब लोग कमेंट बॉक्स में बताएं कि ऐसा मानते हो कि अलग अलग इंसानों के लिए अलग अलग रास्ते हैं। Ready, let's start. तो कहता है the ancient civilization in India, Indian subcontinent differed from the those of Egypt, Mesopotamian जो बहुत प्राचीन सभ्यता है, and Greece in that in its culture and tradition between have been preserved without a breakdown to the present day. बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मेंस में आ चुका है, ये मुख्य परीक्षा में आ चुका है। अब मैं अपने दोस्तों से जानना चाहता हूं कि भारतीय संस्कृति को लेकर डे वन से मेरा कॉन्सेप्ट चल रहा है, ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि इस पर कह रहा है टिप्पणी करिए। टिप्पणी करिए मतलब ये स्टेटमेंट जो दिया गया है ये किस तरह का क्वेश्चन है, मैंने आपको सिखाया था क्वेश्चन का नेचर पहले देखा करो। तो ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, यानी एक कथन वाक्य दे दिया गया है और उस पर क्या कर रहा है, दूसरा होता है कि कैसे उसको डील करना है, कथन को डील कैसे करना है। तो कह रहा है केवल कमेंट करिए, यानी टिप्पणी करिए, यानी कि जो बात कही गई है सीधे सीधे उसको एक्सप्लेनेशन कर दीजिए। यानी इस क्वेश्चन का एक मतलब रहा कि इस पर्टिकुलर कंडीशन में यहां जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट रहा, राइट, सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट जो रहा वो ये रहा कि यहां पर जो है आपको इस कही गई बात को डिफाइन करना है। तो भारत की प्राचीन सभ्यता के संदर्भ में अब क्या हुआ है कि जब भारत की बात करें तो बहुत ध्यान से समझना, अब एक बहुत कोर कॉन्सेप्ट तुम्हें समझा रहा हूं, क्रिएटिविटी के लिए कोर कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। जिन सभ्यताओं की बात की गई है, मेसोपोटामिया हो गया, ग्रीस की सभ्यता हो गया, या दुनिया की अन्य सभ्यताओं की बात करें, बड़े ध्यान से मेरे साथ चलिएगा। तो इसमें पूछा गया कि ये डिसकंटिन्यू हो गई, ये सभ्यताएं गायब हो गई। आज मेसोपोटामिया का कोई नाम लेने वाला नहीं है। आज इराक में तुम जानते हो कि क्या हिंसा हो रही है, कितना जो है वहां पे चीजें हो रही हैं। ग्रीस का कोई नाम लेने वाला नहीं, वो सभ्यता पूरी तरीके से चेंज हो चुकी है। लेकिन भारतीय संपदा, भारत की परंपराएं आज भी कायम है, ठीक है, आज भी कायम है। आज भी हम वृक्षों की पूजा करते हैं, आज भी हमारी महिलाएं सिंदूर लगाती हैं, आज भी जो प्राचीन परंपराएं चली आ रही वो आज भी उसी तरीके से अक्षुण्ण चलती चली जा रही हैं। आज भी हम शिव की उपासना करते हैं, जहां पर पशुपति शिव जो है हड़प्पा जिसकी लिपि नहीं पढ़ी गई है, वहां पर भी जो है वो मोहरों पे वो मिला है। आज भी हम वृषभ की जो है पूजा करते हैं। तो भारतीय परंपराएं वो कैसे इतने लंबे समय तक चलती चली आ रही हैं और उसी के समकालीन सभ्यताएं नष्ट हो गई, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात होती है। आप में से कौन लोग इसका कोर कॉन्सेप्ट समझना चाहते हैं? बहुत गहरा कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, किताबों में जल्दी नहीं मिलेगा, ठीक है। क्या बात है हमारी जो है सभ्यता की, क्या जो है सेगमेंट इसके साथ जुड़ा है, चलिए बताइए, कितने लोग मुझे बता सकते हैं आखिर किसी सभ्यता की, क्वेश्चन है, क्वेश्चन का कोर कॉन्सेप्ट क्या है? सभ्यता की सततता, कॉन्टिन्यूटी ऑफ कल्चर। इसका जो कोर कॉन्सेप्ट है, कोर कॉन्सेप्ट क्या है कि कैसे अन्य सभ्यताएं डिसकंटिन्यू हो गई और भारतीय सभ्यता सनातन रूप में लगातार चलती रही। तो इसने उसके ऊपर आपसे कोर तर्क पूछा है कि आप अपना आर्ग्यूमेंट दीजिए, आप अपने बारे में बताइए कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं। तो इसका जो concept is not about diversity, ये दूसरी चीज है। ये सततता का मतलब, जैसे एक नदी बह रही है और नदी की धारा कभी नहीं सूखती है, तो नदी की कौन सी धारा कभी नहीं सूखती, बड़े ध्यान से समझिएगा, ठीक है।
तो उसको बड़े ध्यान से समझिएगा कि क्या है। तो कॉन्सेप्ट आपसे क्या कह रहा है? कॉन्सेप्ट कह रहा है भारत की प्राचीन सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया और ग्रीस की सभ्यताओं से इस बात में भिन्न है कि भारतीय उपमहाद्वीप की परंपराएं आज तक भंग हुए बिना परिरक्षित की गई हैं। ठीक है, परिरक्षित की गई यानी कि वो प्रिजर्व हैं और कंटिन्यू चल रही हैं। तो अब जरा तुम्हें एक बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से एक कॉन्सेप्ट समझाता हूं, उसको समझने की कोशिश करो, ठीक है। और जैसे भी किसी ने लिखा कि समझ में नहीं आ रहा, देखो मेंस है, तुम्हारी इतनी सी खोपड़ी में नहीं समझ में आएगा, क्योंकि समझने के लिए पहले खुद को खोलना पड़ता है, पहले सुनना पड़ता है। यहाँ कई लोग लगातार कमेंटबाजी चल रही है उनकी, कुछ अलग है दुनिया में पूछ रहे हैं, बोल रहे हैं एनसीईआरटी की बुक्स कौन सी पढ़ें, ठीक है। इसीलिए फ्री की क्लासेस की कोई वैल्यू नहीं होती है। मैं इसके बाद बंद कर दूंगा, क्योंकि मैं समझ गया हूं कि फ्री में पढ़ाने का मतलब हुआ अपना समय बेकार करना, क्योंकि पढ़ता कोई नहीं है, सीखने में आया कोई नहीं आता है, वो अपनी दुनिया में मस्त है। कोई पूछ रहा है फलाना कौन सी किताब पढ़े हैं, ऐप धीमे चल रही है, वो हो गया, ये सब कहानियां उनकी चल रही हैं। और मुझे ये सब पसंद नहीं आता, क्योंकि मैं बड़ा फोकस होकर कॉन्सेप्ट पढ़ाने आता हूं। मैं चाहूं तो वो लाइन बाय लाइन टिक करके चला जाऊं, लेकिन अब जो कॉन्सेप्ट पढ़ाने जा रहा हूं वो तुम चाहे 10 किताबें पढ़ लो, तुम्हें किसी में भी नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो बेहतर है कि हम इसको बंद करें, मेरा भी टाइम वेस्ट हो रहा है, तुम्हारा भी टाइम वेस्ट हो रहा है, ठीक है। तुम अभी अपना जो है घूमो फिरो इधर उधर। तो मुझे मेरा डिसिप्लिन थोड़ा सा अलग है, मैं बहुत डेडिकेटेड हूं अपने काम को लेकर, और जब शिक्षक धर्म अपना रहा हूं तो शिष्य का भी धर्म मुझे होना चाहिए कि वो भी डेडिकेशन के साथ पढ़ने आए, कोई गला दबा के तो नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो I will convert into paid class, चलो कम से कम मेहनत का कुछ आउटपुट तो मिले। तो सभ्यता की सततता क्या होती है, बड़े ध्यान से इस बात को समझना कि सभ्यता की सततता किसे कहते हैं, यानी कॉन्टिन्यूटी ऑफ सिविलाइजेशंस, यानी कल्चर्स क्या होते हैं हमारे। तो जैसे एक नदी है, तो तुमने देखा होगा गर्मी के दिनों में नदी कई कई जगह पे सूख जाती है, बहुत पतली हो जाती है, एकदम ड्राई ड्राई हो जाएगी, बीच में आइलैंड से बन जाएंगे, फिर थोड़ा सा पानी तुम्हें कहीं आगे दिखे पड़ेगा और इसमें ये बहती रहती है। बहुत सी तुमने नदियों को देखा होगा जो इस रूप में चलती है। तो यहां जो क्वेश्चन है उसका मर्म समझने की कोशिश करो कि मर्म क्या है। वो ये कहता है कि ये जो कॉन्टिन्यूटी है, जो सभ्यता है, ये किस रूप में आगे बढ़ रही है, सभ्यता जो है वो किस रूप में आगे जा रही है। तो यहां पे क्या होगा, यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि कोई नदी अपने प्रवाह को तभी सुनिश्चित कर पाती है जब उसके अंदर पर्याप्त पानी हो, ठीक है, पर्याप्त पानी हो। और नदी में पानी कैसे आता है, मेरी एक एक बात को बड़े ध्यान से समझना, मैं जिस गहराई में तुम्हें लेकर जाऊंगा वो कई किताबों का निचोड़ होगा अब जो तुम्हें समझाने जा रहा हूं, नहीं तो इसकी थ्योरी ये है, ये ले लो जाके वहां डाउनलोड कर लो, इस पे जो कहानी चल रही है वो लिख लेना, लेकिन अभी जो समझाने जा रहा हूं उससे आसान तरीके से तुम्हें इसको कोई नहीं समझा सकता। अब जरा इस बात को समझो कि एक नदी है, तुमने भी देखा होगा कि गर्मी के दिनों में आगे आगे बढ़ती जाती है और उसमें जब पानी कम होने लगता है तो वो सूख जाती है, यानी वो डिसकंटिन्यू कर जाती है। या कई बार राजस्थान में तुमने लूनी नदी को देखा होगा, डिसअपियर हो जाती है, गायब हो जाती है। जैसे बहुत सी सभ्यताएं चली और आगे चलकर जैसे सुमेरियन सभ्यता गायब हो गई, ठीक है, बहुत सी सभ्यताएं गायब हो गई, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है कि कौन सी ऐसी चीज होती है, जैसे मान लो गंगा नदी है, तो गंगा नदी तुमने देखा होगा कि वो गंगोत्री से निकलती है और गंगा सागर तक जहां समुद्र में मिलती है वहां तक वो कंटिन्यू बहती रहती है, चाहे वो पहाड़ों में बह रही हो, चाहे वो मैदानों में हो, चाहे वो डेल्टा क्षेत्र में हो, वो कंटिन्यू बहती है। तो गंगा नदी क्यों बहती है? अगर हम यहां मान लें लूनी को मान लें हम अन्य सभ्यताएं मेसोपोटामिया, ग्रीस, और हम गंगा को मान लें जो है वो भारतीय सभ्यता। अब ये तो तुमने देखा होगा, नदी को तुमने आंख से देखा होगा, तो सभ्यताओं का अंदाजा लगाना मुश्किल है, लेकिन नदी का अंदाजा लगाना बहुत आसान है। अब जरा ध्यान से समझो कि लूनी चली, यहां से लूनी चली, तो लूनी के पास क्या है, पानी की मात्रा कम है, पानी की मात्रा कम है, और आगे चलकर जैसे ही एक समय दलदल रेगिस्तान आया तो लूनी क्या हुई, रेगिस्तान में गायब हो गई, वो पूरा अपना प्रवाह पूरा नहीं कर पाई। अब जरा ध्यान से सीखो, लेकिन गंगा अपना प्रवाह क्यों पूरा कर पाती है? क्योंकि गंगा नदी में आपने देखा होगा कि उसके उद्गम से ही तमाम नदियों का पानी आकर मिलता रहता। बड़ी खूबसूरत बात कह रहा हूं, तमाम नदियों का पानी आकर मिलता है उसके, चाहे यमुना का पानी हो, सोन का पानी हो, या अन्य जो नदियां हैं उसका पानी उसमें आकर मिलता रहता है। ठीक है, तो अलकनंदा का पानी हो, तो अन्य नदियों का पानी आकर उसमें मिलता रहता है और वो गंगा के रूप में आगे बढ़ती रहती है। लेकिन लूनी नदी में उसकी सहायक नदियां कम हैं। अब जो बात कहने जा रहा हूं वो बहुत खूबसूरत बात है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, किसी को कोई समस्या तो नहीं है? ठीक है, जैसे आशीष ने लिखा ग्लेशियर से निकलती है, लेकिन ग्लेशियर से निकलने में इतनी कोई गारंटी नहीं कि वो अपने पास पानी का प्रवाह रखे। अन्य नदियां जो गंगा में आकर मिल जाती हैं, अपना पानी गंगा में डाल देती हैं और गंगा के नाम से जानी जाती है। ठीक है, चाहे वो अलकनंदा हो, चाहे वो भागीरथी हो, अपना सारा पानी जो है, सोन हो, यमुना हो, यमुना के अंदर चाहे वो बेतवा का पानी हो, ये सब लगातार वहां मिलाते रहते हैं और धीरे धीरे गंगा में के अंदर समस्त पानी आता है, गंगा सबको अपने अंदर समेट लेती है और गंगा के नाम से वो आगे बढ़ जाती है। और गंगा में कभी पानी की कमी नहीं होती है। कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं?